Hello दोस्तों, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है Taha Dalal और इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि Adobe Bridge का रेटिंग और फिल्टर सिस्टम कैसे यूज़ करते हैं। मेरे दोस्तों, ये सबसे बड़ा रीज़न है कि मैं Adobe Bridge को यूज़ करता हूँ मेरे प्रोजेक्ट्स के अंदर, because इस टेक्निक या फिर इस फीचर के ज़रिए आप अपने प्रोजेक्ट्स को बहुत ही अच्छे से डिवाइड कर सकते हो अपने टीम के अंदर, या फिर आप अपने आप को कह सकते हो कि ठीक है, मेरे को ये काम ये दिन करना है, ये काम डिफ़िकल्ट है, ये काम मैं किसी जूनियर से करवाऊंगा, ये काम सीनियर को दूंगा, ये काम मैं करूंगा, वगैरह वगैरह। तो आप अभी देख रहे हो आप, आपके सामने दोस्तों कि मेरा एक प्रोफेशनल प्रोजेक्ट है। ये ये प्रोजेक्ट मैंने सैरल सो के लिए ख़त्म किया था जो दिल्ली में बेस्ड थे, और इन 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 फ़ोटोज़ के अंदर मुझे ये जो मॉडल्स है, जो किड मॉडल्स है, उनको अपने बैकग्राउंड से अलग करके अलग अलग साइजेस के अंदर ये फ़ोटोज़ को डाल के देना था। ये मेरा प्रोजेक्ट था और आप देख सकते हो कि इन इमेजेस के अंदर मेनली तीन बच्चे होंगे। तो ये है किड वन, ये है किड टू एंड ये जो छोटी सी प्यारी सी लड़की है ये है किड थ्री, राइट। अभी दोस्तों मेरे पास एक छोटी सी टीम है, यहाँ पे मेरा खुद का स्टूडियो है और मैं ये काम अकेले नहीं करने वाला, राइट। मैं ये काम डिस्ट्रीब्यूट करूंगा मेरे जूनियर्स के अंदर और मैं Adobe Bridge को यूज़ करके डिसाइड करूंगा कि कितने इमेजेस कौन करेगा। तो मैंने डिसाइड किया कि ये जो बंदा है, ये जो किड वन है, इसको कोई आ, कोई you know A person करेगा, ये जो किड है इसको बी पर्सन करेगा और ये जो है इसको कोई सी पर्सन करेगा। तो जो किड वन है उसके सारे इमेजेस पर्सन ए के पास जाएंगे, किड टू के सारे इमेजेस पर्सन बी के पास जाएंगे और किड थ्री के इमेजेस सारे पर्सन थ्री के पास जाएंगे, राइट। तो चलो देखते हैं दोस्तों ऐसा कैसे पॉसिबल है। नाउ सबसे पहले आपको फाइल्स सिलेक्ट करनी होगी, राइट। अभी एक तरीका है कि आप कंट्रोल दबा के ऐसे मल्टीपल सिलेक्शंस कर सकते हो, लेकिन आप देख सकते हो कि मुझे प्रीव्यू में अभी देखने के लिए थोड़ी डिफिकल्टी हो रही है because ये फोटोज़ के जो चेहरा है मुझे बराबर दिख नहीं रहा है और मैं गलती करके इसमें किड टू को सिलेक्ट कर सकता हूँ, राइट। ऐसे ऐसे करके, और यहाँ पे थोड़ी गलतियाँ हो सकती है। इससे एक बेटर तरीका है कि हम कंट्रोल ए दबा के सारे इमेजेस को सिलेक्ट कर ले, राइट, और हम लोग व्यू में जाए और रिव्यू मोड में जाए, राइट। इससे क्या होगा दोस्तों कि हमारे सारे इमेजेस इस रिव्यू मोड में आ गए हैं और अभी अगर जो मुझे सिलेक्ट रखना है उसको मैं राइट क्लिक से हमारे राइट एरो की से आगे कर दूंगा। तो अभी मुझे सब जो किड वन है, ये जो बचा है, इसके सारे इमेजेस मुझे सिलेक्टेड रखने हैं। तो मैं इसको कर दूंगा आगे, ये भी जाएगा आगे। अब ये है किड टू, ये मुझे चाहिए नहीं इस सिलेक्शन के अंदर, तो मैं इसको डाउन एरो की से इसको नीचे कर दूंगा। मुझे मुझे रियलाइज़ हुआ, अरे यार मैंने गलती कर दी, मैंने समझो इसको भी निकाल दिया, इसको रखना था पर मैंने इसको भी निकाल दिया। कोई बात नहीं, आप तुरंत ही अप एरो की दबाओ तो ये वापस आ जाएगा, राइट। तो आप देख सकते हो कि हम बस किड वन को सिलेक्ट कर रहे हैं ऐसे करके, और जो भी किड वन नहीं है, जैसे कि ये भाई साहब ये किड टू है, इसको हम लोग नीचे वाला बटन दबा के नीचे कर देंगे। तो go down go down go down go down go down, kid one again. तो हम लोग इसको रहने देंगे, हम लोग राइट बटन दबाएंगे और आगे बढ़ेंगे। ये I think शायद से किड टू है, तो ये भी जाएगा नीचे, ये भी नीचे जाएगा, ये भी नीचे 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 नीचे। अरे लेकिन इसमें किड वन भी है तो इसको हम लोग सिलेक्टेड रखेंगे। इसमें भी किड वन है, इसमें भी किड वन है, kid one kid one one, kid two नीचे। अभी जितनी भी लड़कियां की इमेजेस है वो तो ऑब्वियसली कि थर्ड पर्सन के पास जाने वाली है, तो मैं इन सबको तुरंत ऐसे फटाफट करके नीचे कर दूंगा। तो आप देख सकते हो दोस्तों कि हमारा जो काम है वो कितना फास्ट जा रहा है सिलेक्शन का। और यस, और ऐसे दोस्तों मैंने सारे जो किड वन थे उनके इमेजेस फिल्टर करके हो गए हैं। अभी ये सारे इमेजेस अभी सिलेक्टेड है गाइस, तो हम एस्केप बटन दबाएंगे, ई एस सी वाला, और आप देख सकते हो कि यहाँ पे ऑटोमेटिकली जो किड वन है उसके इमेजेस सिलेक्टेड है। आप देख सकते हो कि लड़कियाँ के इमेजेस सिलेक्टेड नहीं है, किड टू के जितने भी है वो सब भी सिलेक्टेड नहीं है, सिर्फ किड वन सिलेक्टेड है। अभी दोस्तों आप कंट्रोल वन करके इसको एक स्टार रेटिंग दे सकते हो। मैं अभी के लिए कंट्रोल ज़ीरो करता हूँ आपको दिखाने के लिए। आप देख सकते हो दोस्तों कि यहाँ पे पांच you know छोटे छोटे डॉट्स है, राइट। अगर मैं इनका वन वाला डॉट क्लिक करता हूँ तो मैं ऑटोमेटिकली इनको एक वन स्टार रेटिंग असाइन कर रहा हूँ। अभी वन स्टार का मतलब ख़राब नहीं है यहाँ पे, ये बस एक एक ग्रुपिंग कैटेगरी है कि ठीक है जितने भी स्टार वन है वो सब किड वन के फ़ोटोज़ रहने वाले हैं। और मैं इनको एक और बार कंट्रोल जी करके सब रेटिंग हटा देता हूँ ताकि आप देख सको। यहाँ पे फिल्टर में दोस्तों आप लोग देख रहे हो कि यहाँ पे रेटिंग्स नाम का कोई फोल्डर नहीं है, पर जैसे ही मैंने इसको स्टार वन की रेटिंग दी या फिर कंट्रोल वन दबाया तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे तुरंत ही रेटिंग नाम की एक फिल्टर कैटेगरी आ गई। तो अब क्या हुआ है दोस्तों कि अभी अगर मैंने मेरा सिलेक्शन खो भी दिया, समझो मैंने बाहर कहाँ पे क्लिक कर दिया, तो मेरे पास यहाँ पे हमेशा मेरा सिलेक्शन सेव्ड है। अगर मैं ये रेटिंग्स में जाके वन स्टार पे क्लिक करता हूँ तो मुझे बस वो फोटोज़ दिखने वाले हैं जिनके अंदर किड वन है, राइट। और मुझे सिर्फ वही इमेजेस दिखेंगे जिसके अंदर जिसको बस रेटिंग वन की रेटिंग दी गई है। तो ये बहुत ही अच्छा तरीका होता है अपने फाइल्स को ऑर्गेनाइज करने का, और इससे आप जो काम है बहुत ही ईजिली डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हो आपके नेटवर्क में और आपके ड्राइव के ज़रिए। समझिए कि आपको वापस से सारे इमेजेस देखने के हैं, बहुत ही सिंपल है। ये जो स्टार वन की रेटिंग है इसके ऊपर से जो चेक मार्क है उसको निकाल दीजिए, तो सारे आपके फोटोज़ वापस आ गए, राइट। हम लोग वापस से कंट्रोल ए करेंगे ताकि सब सिलेक्ट हो जाए। हम लोग वापस से जाएंगे एडिट सॉरी व्यू के अंदर और करेंगे रिव्यू मोड। अभी किड वन तो सिलेक्ट हो चुका है तो इसको नीचे कर देंगे। अभी हम लोग सिलेक्ट करेंगे किड टू को, तो ये भाई साहब है, ये भाई साहब भी है, ये भाई साहब नहीं चाहिए तो नीचे कर देंगे, नीचे नीचे किड टू चाहिए, अच्छा समझिए कि हमारे सर ने या फिर मेरे बॉस ने या फिर आपके क्लाइंट ने आपको कहा कि भाई जितने भी जो चश्मे वाले हैं वो इमेजेस भी हमको नहीं चाहिए। तो भले ही ये किड टू है, ये किड टू वाला मॉडल है, लेकिन इस भाई साहब ने चश्मे पहने हैं तो हम इसको यूज़ नहीं कर सकते। तो इसको नीचे कर देंगे, इसको भी नीचे कर देंगे, बट ये अप्रूव्ड है तो आगे जाएंगे, आगे जाएंगे। ये वाले वापस चश्मे में है तो नीचे, चश्मा नहीं है तो गुड, बट ये किड वन है, किड वन तो हो चुका है, तो kid two, kid two, kid two, kid two, इसके अंदर चश्मा है और किड टू है तो sorry we do not want, ये भी नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए, ये भी नहीं, ये भी नहीं, किड टू। और वापस से लड़कियों की जो इमेजेस है वो तो हमको चाहिए ही नहीं because वो किड थ्री है, राइट। और वापस से दोस्तों बस थोड़े ही मिनट्स के अंदर हम लोग ने बहुत ही ईजिली सारे इमेजेस को देख लिया और सारे इमेजेस को हम लोग ने रिव्यू कर लिया और हमारे सिलेक्शन भी बन गया। तो वापस से जब मैं एस्केप दबाऊंगा तो सिर्फ जो किड टू है उसके इमेजेस तैयार है और हमारे पास है। अभी तुरंत दोस्तों मैं कंट्रोल टू दबा दूंगा ताकि इसके ऊपर रेटिंग भी अप्लाई हो जाए और यहाँ पे फिल्टर कैटेगरी के अंदर मेरा सेकंड स्टार रेटिंग भी आ जाए। तो जो स्टार टू है उसके अंदर मॉडल टू के इमेजेस रहेंगे, दिख रहा है, सुपर। तो इसके जरिए वापस से दोस्तों आप कह सकते हो कि ठीक है, जितने भी स्टार वन है उसको कोई अशोक नाम का बंदा करेगा, स्टार टू है उसको अमित करेगा, और वैसे वैसे करके आप बहुत ही अच्छे से काम डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। आपको वापस से सारे इमेजेस देखने के हैं तो आप ये सब स्टार्स पे जो क्लिक्स रहेंगे वो सब हटा दीजिए और सारे इमेजेस आपको साथ में देखने मिलेंगे, राइट। एक और बार करते हैं दोस्तों ताकि आपको परफेक्टली याद रह जाए। कंट्रोल ए करो, व्यू में जाओ, रिव्यू मोड करो, तो आप बहुत ही अच्छे से सारी चीज़ें रिव्यू कर सकते हो। अब अभी गाइस हमको बस जो हमारी मॉडल थ्री है बस उसके इमेजेस सेलेक्ट करने हैं, तो जो लड़के हैं उनको मैं निकाल दूंगा फटाफट करके, और ये मॉडल यहाँ से I think सब लड़कियों के इमेजेस है, तो ये तो I think बस मॉडल थ्री ही है, तो ये तो काफ़ी फटाफट हो गया, राइट। और आप एस्केप दबाओगे तो आप देखोगे कि ऑटोमेटिकली नीचे सारे इमेजेस सेलेक्टेड है। तुरंत कंट्रोल थ्री भी मैं दबा दूंगा ताकि इनको थ्री स्टार रेटिंग अप्लाई हो गई और हमको one rating one for model one, rating two model two के लिए और रेटिंग थ्री मॉडल थ्री के लिए। तो ऐसे दोस्तों हम लोगों ने काम बहुत ही ईजिली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। अच्छा, यहाँ पे नो रेटिंग्स नाम का भी एक आ रहा है और यहाँ पे लिख के आ रहा है कि भाई चार इमेजेस है जिनको हम लोगों ने रेटिंग नहीं दी है। तो चलो देखते हैं वो कौन सी है। और यहाँ ये वो चार फ़ोटोज़ है जिनको आ, हम लोगों ने रिजेक्ट किया था because इसमें चश्मे पहने थे मॉडल टू ने, राइट। और ये एक फ़ोटो है जिसके अंदर समझ ही नहीं आ रहा कि कौन सा मॉडल है, इसके लिए भी रिजेक्ट हो गया। तो आप वापस से इसको आप क्लाइंट के हाथ में से भेज सकते हो कि देखिए ये आपने गलती से ले लिया, यहाँ पे समझ नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ। और आप बहुत ही अच्छे से प्रोसेस एक स्टार्ट कर सकते हो कि ओके आपने काम डिवाइड कर दिया ऐसे करके।
आपको क्लाइंट को क्या देना है हेल्प मांगने के लिए या करेक्शंस के लिए या फिर you know rejections के लिए, आप वो भेज सकते हो। और आपका एक फुल पार्ट जो प्रोसेस है वो कितने फटाफट ख़त्म हो गया करीबन पाँच दस मिनट में। तो अभी अगर आप एक वेडिंग फोटोग्राफर हो और आपको अप्रूव्ड या रिजेक्टेड फ़ोटोज़ को रखना है तो आप ज़ीरो या वन के अंदर काम कर सकते हो कि जो नो रेटिंग्स है वो सब डिलीट हो जाएंगे, वो हम क्लाइंट्स को नहीं भेजेंगे या फिर उसके ऊपर हम लोग एडिटिंग नहीं करेंगे। जो रेटिंग वन है उनको हम लोग एडिट करेंगे, राइट। और जो जो रेटिंग थ्री है वो एकदम सुपर्ब है, उसके ऊपर बस हल्की सी एडिटिंग चाहिए। जो रेटिंग टू है उसके ऊपर कलर करेक्शन चाहिए। और वैसे आप you know बहुत ही अच्छे से आपका काम डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस में, राइट। या फिर आप जो वन टू थ्री रेटिंग है वो आप बोल सकते हो डिफ़िकल्टी के लिए। जो रेटिंग वन है वो बहुत ही ईजी है करने के लिए, तो उसके ऊपर ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। जो रेटिंग टू है उसके ऊपर बहुत टाइम लगेगा बिकॉज उसके अंदर हेयर रिमूवल है या फिर you know कोई डिफ़िकल्ट प्रोसेस है। जो रेटिंग थ्री है वो बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट है, राइट, और उसको कोई you know senior बंदा करेगा या फिर उसके लिए ज़्यादा टाइम जाएगा वगैरह वगैरह। तो अगेन जो Adobe Bridge है एक बहुत ही पावरफुल प्रोजेक्ट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है जिसमें आप अपना काम बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हो। अभी अगर आप एक फोटोग्राफर हो या फिर समझिए अगर हमको हमारा जो पुराना प्रोजेक्ट है आ, वो वीडियो शूटिंग का, हमको भी इसके अंदर भी ये जो रिव्यू है बहुत अच्छे से काम आ सकता है। तो चलो मैं वापस से कंट्रोल ए करता हूँ। या फिर दोस्तों देखिए अभी अभी सिंस हमको पता है कि ये एक वीडियो एडिटिंग प्रोजेक्ट है, हम स्टार्टिंग के जो इमेजेस है उनको सिलेक्ट करेंगे ही नहीं। और यहाँ पे फिल्टर के अंदर भी एक फाइल टाइप नाम का एक कैटेगरी आता है। तो जो भी जेपेग्स है जिसकी ये फोर्टीन इमेजेस, राइट, हमको पता है कि ये फोटोज़ है, हमको इनको देखना ही नहीं है, तो मैं इनको चेक मार्क हटा दूंगा और सिर्फ क्विक टाइम वीडियो रखूंगा। तो मुझे पता है कि देखो ये बॉस ये सब सिर्फ वीडियोस है, राइट। और मेन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों कि हमको देखने नहीं मिल रहा है, ये फुटेज वहाँ पे है, ये फुटेज डिलीट नहीं हो रहा है। अभी अगर हम लोग यहाँ से काम करते तो यहाँ पे वापस डबल क्लिक करो, रेटिंग नाम की तो कुछ चीज़ है ही नहीं, तो इनको बस देख के काम करना है, राइट। पर अगर आप Adobe Bridge में काम करते हो तो आपको रेटिंग करने मिलता है, आपको अच्छे से रिव्यू करने मिलता है, राइट। और देखिए यहाँ पर भी हम लोग किस तरह से सेव क्या हो रहा है, सिलेक्ट क्या हो रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो इसीलिए दोस्तों मैं Adobe Bridge को बहुत ज़्यादा प्रेफर करता हूँ हमारे प्रोजेक्ट्स के लिए, राइट। तो ये था दोस्तों मेरा video on how to use filter and rating system in Adobe Bridge. I hope कि आपको पसंद आया होगा। मैं आशा करता हूँ कि आप समझे होंगे इस रेटिंग सिस्टम के बारे में और इस तरीके से आप अपना काम कर सकते हो। मैं आशा करता हूँ कि आप एंजॉय भी कर रहे हो और आप मुझे मेरे नेक्स्ट वीडियो में ज्वाइन करो। Thank you.